नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। यदि स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
नमस्कार विद्वान साथियों, मैं दुर्गेश विश्वकर्मा स्वागत करता हूं study for exams में। दोस्तों, यह UPPCS pre के जीएस सीरीज का दूसरा video है। video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं, अगर आप इनको लेना चाहते हो इन दो नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला प्रश्न हम लोग। निम्नलिखित में से किस यंत्र का उपयोग अति निम्न ताप को मापने के लिए किया जाता है? कोलोरीमीटर, कैथोटोमीटर, क्रायोमीटर, साइक्लोट्रॉन। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, क्रायोमीटर का उपयोग जो है अति निम्न ताप को मापने के लिए किया जाता है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? यह आपको प्रकाश की चाल बतानी है और उसके माध्यम को जोड़ा गया है। आप लोग सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, कांच में जो है प्रकाश की चाल जो है वह डेढ़ लाख किलोमीटर पर सेकंड ना होकर वह जो है दो लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में world economic situation and prospect 2021 किस संगठन ने जारी की है? WTO, World Bank, United Nation, IMF। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, यूनाइटेड नेशंस ने जो है world economic situation and prospect 2021 को जारी किया है। और यूनाइटेड नेशन की जो स्थापना हुई थी वह 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वह जो है न्यूयॉर्क में है। और वर्तमान में जो है इसके महासचिव जो हैं वह एंटोनियो गुटरेस हैं। आइए देते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने, इकोनॉमिक ड्रेन के सिद्धांत के बारे में एक किताब लिखी थी? Adam Smith, Karl Marx, Dadabhai Naoroji, Kautilya. तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी ने जो है एक किताब लिखी थी और उस किताब का जो नाम है वह poverty and un British rule in India जो है दादा भाई नौरोजी ने पुस्तक लिखी थी और यह जो है 1901 में जो है प्रकाशित होती है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग।
निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी सही सुमेलित नहीं है? झरना और नदी का जो है यहाँ पे सुमेलन कराया गया है। शिव समुद्रम कावेरी, पुनासा पूर्णा नदी, चुलिया चंबल, धुआंधार नर्मदा। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी पुनासा न, पुनासा जो झरना है यह पूर्णा नदी पर ना होकर यह जो है चंबल नदी पर स्थित है, चंबल नदी पर स्थित है। और पुनासा जो है झरना यह राजस्थान में स्थित है, राजस्थान में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है वह महात्मा गांधी या जोग गोरसप्पा जलप्रपात है और इसकी जो कुल ऊंचाई है वह 225 मीटर है और यह जो है कर्नाटक में स्थित है और यह शरावती नदी पर स्थित झरना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। नीचे दिए गए जापान के द्वीपों का उत्तर से दक्षिण अनुक्रम आपको पहचानना है। होकाइडो, होन्शु, शिकोकू, क्यूशू द्वीप है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग ऑप्शन को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। सबसे उत्तर में जो है होकाइडो है, इसके बाद होन्शु है, फिर शिकोकू है और अंत में जो है क्यूशू द्वीप है जापान का। यह जो है उत्तर से दक्षिण अनुक्रम है द्वीपों का। होन्सी, होन्शु जो है यह जापान का सबसे बड़ा द्वीप है और इसी पे जो है इसकी राजधानी, जापान की राजधानी टोक्यो जो है स्थित है होन्शु द्वीप पर। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित कथन किस ग्रह के बारे में कहा जा रहा है? यहाँ पे चार कथन दिया गया है। यह सूर्य की परिक्रमा जो, जो है उनतीस दशमलव पाँच वर्ष में पूरा करता है। इसके वलयों की संख्या सात है। सौरमंडल में सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह है। इसके जो कुल बयासी उपग्रह हैं और इसका सबसे बड़ा उपग्रह जो है वह टाइटन है। ये आपको बताना है यह किस ग्रह की विशेषताएं हैं। बुध, शुक्र, शनि, बृहस्पति। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी जो है यह सभी जो है सैटर्न की विशेषता है। यह जो सूर्य की परिक्रमा यह उनतीस दशमलव पाँच वर्ष में पूरा करता है और इसके जो है कुल सात वलय हैं और यह सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह हो गया है। इसके जो कुल बयासी उपग्रह हैं और दूसरे नंबर पर जो है बृहस्पति आता है सर्वाधिक उपग्रहों की लिस्ट में और इसका जो सबसे बड़ा उपग्रह है वह टाइटन है। यह आप लोगों के लिए विशेष प्रश्न बनाया गया है। इसी प्रकार से प्रश्न जो है आगे वाले सीरीज में हम लोग ऐड करते चलेंगे। आज देते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से किस कर का आरोपण केंद्र करता है किंतु संग्रह और विनियोजन राज्य करते हैं? स्टाम्प शुल्क, यात्री और माल कर, संपदा शुल्क, समाचार पत्रों पर कर। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए स्टाम्प शुल्क जो है कर का आरोपण केंद्र करता है, परंतु जो संग्रह और विनियोजन है वह राज्य करते हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व, मन्नार की खाड़ी biosphere reserve, Manas biosphere reserve या कच्छ का रण बायोस्फीयर रिजर्व। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी जो है कच्छ का रण बायोस्फीयर रिजर्व जो है यह भारत का सबसे बड़ा क्षेत्रफल में बायोस्फीयर रिजर्व है और यह जो है गुजरात में स्थित है, गुजरात में स्थित है। मानस जो है यह असम में स्थित है। नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व जो है यह जो है मेघालय में स्थित है, मेघालय में स्थित है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? जीवधारी हैं और उनके जो है वैज्ञानिक नाम है। मेढक, राना टिग्रिना, मक्खी, मुस्का डोमेस्टिका, गेहूं, व्हीट एस्टिवियम, सरसों, ब्रासिका कंपेरेट्रिस। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, गेहूं का जो वैज्ञानिक नाम होता है वह टिकटिकम एस्टिवियम होता है, ना कि व्हीट एसटीएम होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह गलत सुमेलन है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक रूप से सबसे मीठा हुआ आपको पहचानना है? लैक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी फ्रक्टोज जो है प्राकृतिक रूप से जो है सबसे मीठा होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में एचएसबीसी ने अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग इकाई का उद्घाटन किस राज्य में किया है? महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी गुजरात में जो है एचएसबीसी ने जो है अपने बैंकिंग इकाई का जो है उद्घाटन किया है और यह जो उद्घाटन है यह गुजरात के गांधीनगर में किया है, गांधीनगर में किया है। और एचएसबीसी का जो मुख्यालय है वह जो है लंदन में है, लंदन में है। और इसके जो वर्तमान सीईओ हैं वह नियोल क्विन हैं। और यह जो बैंक है यह यूनाइटेड किंगडम का बैंक है, एचएसबीसी बैंक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। मोहम्मद साहब के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं हुआ आपको पहचानना है। यहाँ पे चार कथन दिया गया है। मुहम्मद साहब का जन्म मक्का में हुआ था। ये मूर्ति पूजा के विरोधी थे। इनके पिता का नाम मोहम्मद हामिद था। ये कुरैशी जनजाति के थे। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, इनके पिता का नाम जो है मोहम्मद हामिद नहीं था, बल्कि इनके पिता का नाम जो है वह अब्दुल्ला इब्न अब्दुल मुत्तलिब था।
और इनका जन्म जो है वह 570 ईस्वी में हुआ था। और इनकी माता का जी का नाम जो है वह अमीना था और इनकी पत्नी का नाम खतीजा था, पहली पत्नी का नाम। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में आईएमएफ ने वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? दस दशमलव एक प्रतिशत, नौ प्रतिशत, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत, दस दशमलव पाँच प्रतिशत। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत का अनुमान लगाया है आईएमएफ ने वर्ष 2020 में 2021 में भारत के जीडीपी वृद्धि दर को। और आईएमएफ की जो स्थापना हुई थी वह वर्ष 1944 में हुई थी और इसका जो फुल फॉर्म होता है वह इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका फुल फॉर्म होता है। और वर्तमान में जो है इसके मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वह क्रिस्टीना लेगार्ड है। क्रिस्टीना लेगार्ड लेगार्ड जो है यह इसकी वर्तमान मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। और आईएमएफ का जो मुख्यालय है वह वाशिंगटन डीसी में है और इसके जो है मुख्य अर्थशास्त्री हैं वह गीता गोपीनाथ हैं। गीता गोपीनाथ आईएमएफ की। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। तहकीक हिंद किताबुल हिंद का सर्वप्रथम अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किसने किया था? दारा शिकोह ने, अलबरूनी ने, सचाऊ ने, रजनीकांत शर्मा ने। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी सचाऊ ने। तहकीक ए हिंद जो है पुस्तक जो है यह अलबरूनी ने लिखी थी और अलबरूनी जो है एक फारसी था और यह जो है गजनी के साथ भारत आया था, गजनी के साथ भारत आया था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद इस्लामी पद्धति द्वारा भारत में निर्मित पहली मस्जिद है। इसका निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, शाहजहां या औरंगजेब? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था और यह मस्जिद जो है ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी में बननी प्रारंभ हुई थी। आप लोग कमेंट बॉक्स बताइएगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। प्रथम भारतीय तटरक्षक अधिकारी जिन्हें परम विशिष्ट सेवा पदम पदक पुरस्कार प्राप्त हुआ, हरजोत सिंह, श्री अमित प्रसाद, कृष्णा स्वामी नटराजन या आर के के आर सुरेश। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी कृष्णा स्वामी नटराजन को जो है पदम विशिष्ट सेवा पदम पुरस्कार पदक पुरस्कार प्राप्त हुआ है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आ जाते हैं अगला प्रश्न लोग। विश्व के स्थानांतरणीय कृषि और उसके क्षेत्रों का सुमेलन सही नहीं है।
तमराई Thailand, Conoco Venezuela, Roca Brazil, Chenna रूस। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी चेन्ना जो है कृषि है, यह रूस में ना होकर यह जो है श्रीलंका में कही जाती है, श्रीलंका में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में Gaza capital business book prize 2020 किसने जीता है? रतन टाटा, मिहिर दलाल, शशि थरूर, चेतन भगत। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी मिहिर दलाल ने जो है Gaza capital business book prize 2020 को जीता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अभिलेख और शासक यहाँ पे दिया गया है। ऐहोल अभिलेख अशोक, जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन प्रथम, नासिक अभिलेख गौतमी पुत्र, हाथी गुम्फा खारवेल। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए ऐहोल अभिलेख जो है यह अशोक से संबंधित ना होकर यह जो है पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित था और पुलकेशिन द्वितीय जो है यह एक चालुक्य शासक था, चालुक्य शासक था और इसी ने ही जो है हर्ष को हराया था, हर्षवर्धन को हराया था। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।